I am pretty sure इनको आप जानते होंगे। कुछ टाइम पहले इन्होंने एक कंपनी बनाई थी स्नैपडील के नाम से। ये कंपनी अपने टाइम में बहुत बड़ी कंपनी थी एंड बहुत फेमस कंपनी थी, बट बाद में अमेजॉन एंड फ्लिपकार्ट की वजह से ये कंपनी एक किस्म से गायब हो गई थी। एंड उसके बाद में ये कंपनी फिर से न्यूज में आई जब इस कंपनी ने अपने ipo के लिए सेबी के पास डीआरएचपी फाइल किया था। एंड उसके बाद से अभी तक स्नैपडील के ipo का कोई अता पता नहीं है। बट इनकी एक और कंपनी है, वो कंपनी अपना ipo लेकर आ रही है, मेन लाइन कैटेगरी में अपना ipo लेकर आ रही है। कंपनी का नाम है unicommerce esolutions लिमिटेड। जानते हैं इस कंपनी के बारे में एंड इसके आने वाले ipo के बारे में। कहीं मत जाइए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। सबसे पहले जानते हैं इस कंपनी के बारे में, unicommerce esolutions लिमिटेड। ये कंपनी एक दिल्ली बेस्ड कंपनी है, 2012 से इस बिजनेस में है एंड ये एक सास कंपनी है। सास मतलब S A A S, software as a service provider company है ये। एंड जो ये इस तरह की कंपनियां होती हैं, ये कंपनियां बेसिकली क्या करती हैं, ये कंपनियां एक सिस्टम डेवलप करती हैं, एक सॉफ्टवेयर डेवलप करती हैं जिसका डिफरेंट डिफरेंट इनके क्लाइंट्स होते हैं, वो यूज करते हैं, जिससे इस तरह की कंपनियां रेवेन्यू जनरेट करती हैं। इस कंपनी के साथ भी ऐसा ही है, इस कंपनी का भी एक सिस्टम है एंड जो इस कंपनी का सिस्टम है उस सिस्टम के थ्रू ये company e commerce website, e commerce operator, then e commerce के जो सेलर्स होते हैं, डिफरेंट ब्रांड्स होते हैं, जो लॉजिस्टिक पार्टनर्स होते हैं, उनको ये कंपनी इंटीग्रेट करती है एंड जो इस कंपनी के क्लाइंट्स होते हैं उनको एक फ्लॉलेस सर्विसेज प्रोवाइड करती है। आई मीन उनके ऑपरेशंस को ये कंपनी एक किस्म से काफी इजी बना देती है। एंड माइंड it, आज की डेट में इस तरह की कोई भी कंपनी इंडिया में अवेलेबल नहीं है। आई मीन सास मॉडल पे बहुत सारी कंपनियां काम करती हैं, बट इस तरह की कंपनी और कोई अभी तक अवेलेबल नहीं है। एंड जो ये कंपनी है, ये कंपनी काफी सारे फेमस फेमस बड़े बड़े ब्रांड्स के साथ काम करती है, जैसे कि यहाँ पर हो गया मामा अर्थ, लेंसकार्ट, सुपर बॉटम, जीवमी, Chumbak, Paragon, PharmEasy, Express Bees, Sip Rocket, Sugar Cosmetics, Cello, etcetera etcetera. I mean इस तरह के इस कंपनी के बहुत सारे क्लाइंट्स हैं, काफी सारे फेमस क्लाइंट्स हैं। अब सी, जो भी मैंने अभी तक आपको इस कंपनी के बारे में बताया तो आपको ये काफी यूनिक लगा होगा, काफी अच्छा लगा होगा। And I am pretty sure मन ही मन आप सोच रहे होंगे दैट ये कंपनी एक बहुत बड़ी कंपनी है, बहुत ज्यादा रेवेन्यू कमाती होगी एंड बहुत ज्यादा प्रॉफिट भी कमाती होगी, बट ऐसा नहीं है। उसके लिए हम इस कंपनी के फाइनेंशियल्स देखते हैं तो आपको रियलिटी पता चलेगी। आई मीन अगर मैं इस कंपनी का एसेट बेस देखूं तो मार्च 2022 में इस कंपनी के टोटल एसेट्स थे अप्रोक्सीमेटली 59 करोड़ रुपीस के। अगले साल ये बढ़कर 82 करोड़ रुपीस के आसपास पहुंच गए हैं। एंड मार्च 2024 में इस कंपनी का टोटल एसेट बेस ये 109 करोड़ रुपीस का ही है। रेवेन्यू भी देख लेते हैं। मार्च 2022 में इस कंपनी की टोटल रेवेन्यू थी अप्रोक्सीमेटली 61 करोड़ रुपीस की। अगले साल ये बढ़कर 93 करोड़ रुपीस पर पहुंच गई थी। एंड मार्च 2024 में इस कंपनी की टोटल रेवेन्यू ये भी 109 करोड़ रुपीस की है। I mean asset base and revenue में एक किस्म से हमें सिमिलैरिटी देखने को मिल रही है। And with this asset base, with this revenue base, ये कंपनी अपना ipo more than 1100 crore rupees की वैल्यूएशन पर लेकर आ रही है। प्रॉफिटेबिलिटी भी देख लेते हैं। मार्च 2022 में इस कंपनी का टोटल प्रॉफिट था 6 करोड़ रुपए के आसपास।
अगले साल भी इस कंपनी का टोटल प्रॉफिट था 6.5 करोड़ रुपीस के आसपास एंड मार्च 2024 में इस कंपनी का प्रॉफिट वो सडनली बढ़ गया है एंड 13 करोड़ रुपीस के आसपास पहुंच गया है। अब सी जो ये कंपनी है एक किस्म से इस कंपनी का B to B business model है एंड जो ये B to B business model वाली कंपनियां होती हैं इनके मार्जिन इतने सॉलिड नहीं होते अगर उनके प्रोडक्ट्स में दम नहीं होता तो। इस कंपनी के प्रोडक्ट में दम है एंड that's why जो इस कंपनी के आप मार्जिन देखो, आई मीन ये कंपनी अप्रोक्सीमेटली 80% के ग्रॉस मार्जिन पर ऑपरेट कर रही है। इस कंपनी के जो इबिटा मार्जिन है ये अप्रोक्सीमेटली 40% के हैं, से ऊपर है एंड 25% से ऊपर है। आई मीन मार्जिन इस कंपनी के काफी अच्छे हैं। नॉर्मली इस तरह के मार्जिन हमें बी टू बी कंपनीज में देखने को नहीं मिलते। हाँ, सास कंपनीज के अंदर ये मार्जिन देखने को मिलते हैं बिकॉज ये कंपनियां काफी यूनिक कंपनीज होती हैं। ऐसे ही ये कंपनी अपने ऑपरेशन से कंटिन्यूअसली पॉजिटिव कैश जनरेट कर रही है। आई मीन मार्च 2022 में इस कंपनी ने अपने ऑपरेशन से कैश जनरेट किया था अप्रोक्सीमेटली 8 करोड़ रुपीस का। अगले साल ये 14.5 करोड़ रुपीस का हो गया था एंड मार्च 2024 में इस कंपनी ने अपने ऑपरेशन से 6 करोड़ रुपए के आसपास कैश जनरेट किया है। आई मीन रेवेन्यू बढ़ रही है, प्रॉफिटेबिलिटी भी बढ़ रही है, बट जो कैश रियलाइजेशन है वो एक किस्म से कम हुआ है। ये थोड़ा सा इंडिकेट करता है दैट कंपनी ने जानबूझकर सेल बढ़ाई है, कंपनी ने जानबूझकर प्रॉफिट बढ़ाया है ताकि ipo को अच्छा रिस्पॉन्स मिले, अच्छी लिस्टिंग हो एंड इन्वेस्टर्स की वेल्थ बढ़े। अब सी कंपनी बहुत अच्छी है, काफी अच्छा रेवेन्यू मॉडल है, अच्छे मार्जिन हैं एंड मार्केट में कोई भी लिस्टेड कॉम्पिटिटर अवेलेबल नहीं है। एंड अब ये कंपनी अपना ipo लेकर आ रही है। इस ipo के थ्रू इस कंपनी की परफॉर्मेंस में कोई भी इंपैक्ट नहीं पड़ने वाला बिकॉज जो ये ipo है ये 100% ऑफर फॉर सेल है। आई मीन इस कंपनी का ipo साइज है 276.57 करोड़ रुपीस का, 102 रुपीस से 108 रुपीस का प्राइस बैंड है, 138 शेयर्स का लॉट साइज है। इस हिसाब से जो आपकी मिनिमम इन्वेस्टमेंट होगी ये होगी 14,904 रुपीस की। एंड ये कंपनी अपना ipo अप्रोक्सीमेटली 85 की पी वैल्यूएशन पर लेकर आ रही है। तो आई मीन कंपनी बहुत अच्छी है, रेवेन्यू भी बढ़ रही है, प्रॉफिटेबिलिटी भी बढ़ रही है, कंपटीशन भी बहुत कम है, यूनिक सेक्टर में ऑपरेट करती है। डिसएडवांटेज सिर्फ ये है दैट ये 100% ऑफर फॉर सेल है। आई मीन अगर कंपनी इतनी ही अच्छी थी तो जो इस कंपनी के एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर्स हैं वो अपने शेयर्स क्यों बेचकर जा रहे हैं? यहां पर भी एक आपको पॉजिटिविटी दिख जाएगी दैट जो इस कंपनी के फाउंडर्स हैं, जो इस कंपनी के प्रमोटर्स हैं, वो अपने ipo के थ्रू अपने शेयर्स मार्केट में नहीं बेच रहे हैं। जो इन्वेस्टर्स थे वो अपने शेयर्स बेचकर इस कंपनी से बाहर निकल रहे हैं, प्रमोटर्स नहीं। प्रमोटर्स अभी भी इस कंपनी के अंदर वैसे ही इन्वेस्टेड रहेंगे जैसे कि इस ipo से पहले। सो, कुल मिला के ये एक अच्छा ipo है। प्रॉब्लम सिर्फ ये है दैट इसी टाइम पर ओला इलेक्ट्रिक का ipo ओपन है एंड इसी टाइम पर फर्स्ट क्राई का भी ipo ओपन होने वाला है, तो लिक्विडिटी मार्केट में थोड़ी सी कम होने वाली है। तो इसके पूरे पूरे चांसेस है दैट इस कंपनी के ipo को उतना बेटर सब्सक्रिप्शन नहीं मिलेगा जितना कि अगर ये कंपनी अपना ipo लेकर आती एंड कोई भी और मेन लाइन ipo ओपन नहीं होता तो उस टाइम शायद इस कंपनी के ipo को बम्पर सब्सक्रिप्शन मिलता, अच्छी लिस्टिंग गेन होता। बट अभी ऐसा होने के चांसेस थोड़े से कम है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो इसको लाइक शेयर जरूर करें एंड चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.